तो गाइस यार गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और आप में से काफ़ी भाइयों की कमेंट आ रही थी कि भाई कूलर बनाओ कूलर बनाओ। तो हमने सोचा कि कूलर को बनाने से पहले Cooler के लिए Water pump बना लिया जाए, क्योंकि अगर हम मार्केट से 12 वोल्ट का Water pump खरीदने जाएंगे तो हमें डेढ़ सौ से दो सौ रुपये तक का मिलेगा। लेकिन हम आपको Only 30 रुपये के खर्च में Powerfull Water Pump बनाकर दिखाने वाले हैं, जो कि 5 वोल्ट से लेकर 12 वोल्ट पर वर्क करेगा। और इसकी सबसे खास बात ये रहेगी कि एकदम वाटरप्रूफ रहेगा, इसके अंदर कहीं से भी पानी नहीं जाएगा। तो इसे हम किस तरीके से बनाने वाले हैं तो चलिए फिर अपनी वीडियो में देख लेते हैं।
तो गाइस सबसे पहले हमने एक 380 Dc motor को लिया है जो कि 5 वोल्ट से लेकर 12 वोल्ट पर वर्क करती है और ये आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर 20 से 30 रुपए में आसानी से मिल जाएगी। और फिर हमने एक पीवीसी पाइप को लिया है जो कि 40 mm का है और इस पर अपनी मोटर को कुछ इस टाइप से पकड़ के इसकी साइज की मार्किंग लगा देना है। और फिर हम एक पेपर को इस पाइप पर कुछ इस तरीके से रोल करके लपेट देंगे और इस पेपर की मदद से इसके चारों तरफ हमें मार्किंग लगा देना है ताकि हमें कट करने में आसानी हो। तो हमने मार्किंग लगा दी है। अब इस मार्किंग के निशान से पाइप को कट कर लेना है। तो हम हेक्सा ब्लेड की मदद से इस पाइप को फटाफट से कट कर लेंगे और कट करने के बाद इसे सैंड पेपर पर घिस घिस कर फिनिशिंग दे देना है। और फिनिशिंग देने के बाद हमें इस पाइप की अंदर की साइज को नाप लेना है जो कि 36 mm है। तो हमें कंपास को करीब 18 mm का कर लेना है। और फिर हमें एक पीवीसी सीट को लेना है और इसमें हमें 18 mm का एक गोल सर्कल बना लेना है। और फिर इस सर्कल के निशान से हमें इस पीवीसी सीट को कट करना होगा। तो हम कटर की मदद से इस पीवीसी सीट को एकदम राउंड शेप में कट कर लेंगे और कट करने के बाद इसे भी फिनिशिंग देना होगा ताकि हमारी पीवीसी सीट पाइप के अंदर अच्छी तरीके से टाइटली फिक्स हो सके। तो इसे हमने अच्छी तरीके से फिनिशिंग दे दिया है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि जो मोटर का बेयरिंग है उसको कंपास की मदद से कुछ इस टाइप से नाप लेना है और फिर इसके मिडल में हमें गोल सर्कल बना लेना है और फिर इस सर्कल के निशान से हमें इस पीवीसी सीट में होल कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हो कि हमने होल कर लिया है। अब इस पीवीसी सीट को अपनी मोटर में फिक्स कर देना है जो कि आप देख सकते हो एकदम टाइटली फिक्स हो चुकी है। अब इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा करके मोटर को इसमें अच्छी तरीके से चिपका देना है। लेकिन गाइस हमारे मोटर के अंदर शाफ्ट से पानी जा सकता है, तो इसे वाटरप्रूफ बनाने के लिए हमने साइकिल के ट्यूब से ये पीस कट कर लिया है और इसकी मिडल में हमें मोटर की शाफ्ट की साइज का एक होल कर लेना है। तो हम कैंची की मदद से कुछ इस टाइप से कट करके होल कर लेंगे और फिर इस ट्यूब को अपनी इस मोटर में कुछ इस टाइप से फिक्स करना होगा। तो इसे फिक्स करने से पहले इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा देना है। बस आपको ध्यान रखना है कि शाफ्ट में फेविक्विक नहीं लगना चाहिए, नहीं तो शाफ्ट जाम हो जाएगी। और फिर इस ट्यूब को इस पर फिक्स करके चिपका देना है और फिर इसकी जो एक्स्ट्रा साइज बची है उसे कैंची की मदद से कुछ इस टाइप से कट कर देना है। और इसके बाद हमने इसी की साइज की एक गोल पीवीसी सीट को कट कर लिया है और इसकी मिडल में हमने मोटर की शाफ्ट की साइज का होल कर लिया है।
और इसे भी इस पर फिक्स करना होगा। तो पहले हम इस पर फेविक्विक लगा देंगे और फेविक्विक लगाने के बाद इस पीवीसी को इस पर कुछ इस टाइप से फिक्स करके चिपका देंगे। तो आप देख सकते हो कि इसे हमने अच्छे तरीके से चिपका दिया है। अब इसे पाइप के अंदर एकदम सेंटर में फिक्स कर लेना है। लेकिन आप देख सकते हो कि जो हमारी मोटर है ये दोनों साइड में मूव कर रही है, लेकिन सेंटर में फिक्स नहीं हो रही है। तो इसके लिए हमने कुछ इस टाइप के रिंग के जैसे पीवीसी को कट कर लिया है और इसे अपनी मोटर के पीछे साइड में फिक्स कर देना है और फिर इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा के अच्छे से चिपका देना है। अब अपनी मोटर को पाइप में फिक्स कर लेना है जो कि एकदम सेंटर में फिक्स हो जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हो कि इसे हमने एकदम सेंटर में फिक्स कर लिया है। अब इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा के अच्छे से चिपका देना है और इसी टाइप से इसके पीछे साइड पर भी फेविक्विक लगा के चिपका देना है। और अब हमें इसका प्रोपेलर बनाना होगा। तो इसके लिए हम कंपास की मदद से इसके अंदर की साइज को माप लेंगे और फिर एक पीवीसी पर इसका एक गोल सर्कल बना लेंगे। तो हमने सर्कल बना लिया है। अब इस सर्कल के निशान से हमें इस पीवीसी को राउंड शेप में कट कर लेना है। और इसके बाद हमने पीवीसी पाइप को करीब 5 एम एम चौड़ाई में कट कर लिया है और इससे हमें प्रोपेलर के लिए कुछ पीसेस कट करना होगा। तो पहले हम इस पर कुछ इस टाइप से मार्किंग लगा देंगे और फिर इस मार्किंग के निशान से इसे हम कट कर लेंगे। और इसी टाइप से हमने ये छह पीसेस कट कर लिए हैं और इन सभी पीसेस को एक एक करके इस पीवीसी पर फिक्स करके चिपका लेना है। तो हम फटाफट से सभी पीसेस को इस पर फिक्स करके चिपका लेते हैं। तो हमने सभी पीसेस को चिपका दिया है और जो हमारी प्रोपेलर है वो बनकर तैयार हो चुकी है और इसे मोटर के साथ में फिक्स करना होगा। लेकिन इसे फिक्स करने से पहले यहाँ पर हमें वाटर आउटपुट के लिए एक होल कर लेना है। तो इसके लिए हम सोल्डर आयरन का यूज़ करेंगे और इसकी मदद से हम यहाँ पर होल कर देंगे। और फिर हमने एक रिफिल वाले पेन को लिया है जिसके हमने रिफिल को निकाल दिया है और इस पेन को हमें यहाँ से कट कर लेना है। तो हम हेक्सा ब्लेड की मदद से इस पेन को थोड़ा तिरछा कट कर लेंगे और कट करने के बाद जो हमने होल किया था उस होल पर इसे फिक्स करके फेविक्विक की मदद से चिपका देना है। लेकिन यहाँ से वाटर लीकेज हो सकता है तो हम इसके चारों तरफ एमसील को लगा देंगे ताकि बिल्कुल भी वाटर लीकेज ना हो। और एमसील लगाने के बाद हम अपनी प्रोपेलर को मोटर के शाफ्ट में कुछ इस टाइप से फिक्स कर लेंगे और फिर इस पर थोड़ा सा फेविक्विक लगा के चिपका देंगे। आपको ज़्यादा फेविक्विक नहीं लगाना है, नहीं तो हमारी मोटर की शाफ्ट जाम हो जाएगी। और फिर हमने एक पीवीसी सीट को लिया है जिसके मिडल में हमने एक होल कर लिया है और इस पीवीसी सीट को इसके एकदम सेंटर में यहाँ पर फिक्स कर लेना है और फिर इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा के अच्छे से चिपका देना है। और जो पीवीसी सीट की एक्स्ट्रा साइज है उसे हम कटर की मदद से कुछ इस टाइप से कट कर लेंगे। और इसके बाद हमें दो वायर लेना है और इन दोनों वायर को मोटर के दोनों पॉइंट से सोल्डरिंग कर देना है और सोल्डरिंग करने के बाद इसे पूरा ही पैक करना होगा। लेकिन उससे पहले हमें दोनों वायर पर एक गांठ लगा देना है ताकि जब भी हमारे वायर खींचे या झटका लगे तो हमारे वायर टूटे ना।
और फिर हमने एक पीवीसी को लिया है और इसके मिडल में हमने एक छोटा सा होल कर लिया है और इस होल से हमें मोटर के दोनों वायर को निकाल लेना है और फिर इसे इस पर कुछ इस टाइप से फिक्स करके पूरा ही पैक कर देना है और इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा के अच्छे से चिपका देना है और जो पीवीसी की एक्स्ट्रा साइज है उसे भी हम कटर की मदद से कट कर लेंगे। अब हमें एमसील को लेना है और इसे क्या करना है कि जिस होल से हमने मोटर के दोनों वायर को निकाला था उस होल पर हमें एमसील को लगा देना है, नहीं तो इस होल से मोटर के अंदर पानी जा सकता है। तो हमने एमसील को लगा दिया है और हमारा Water pump बनकर तैयार हो चुका है। लेकिन आप देख सकते हो कि जो हमारा Water pump है वो सीधा खड़ा नहीं हो रहा, तो इसके लिए हमने करीब 5 एम एम चौड़ाई में पीवीसी पाइप को कट कर लिया है। अब हम इसे मिडल से कट करके इसके दो पीस बना लेंगे और इन दोनों पीस को Water pump की नीचे साइड पर यहाँ पर फिक्स करना होगा। तो इसके लिए हम पहले थोड़ा सा फेविक्विक लगा देंगे और फिर इसे यहाँ पर चिपका देंगे और इसी टाइप से दूसरे वाले पीस को भी हम चिपका देंगे। तो हमने दोनों पीसेस को चिपका दिया है और आप देख सकते हो कि जो हमारा Water pump है एकदम सीधा खड़ा हो जाता है। तो हमारा Water pump पूरी तरीके से बनकर कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए फिर हम इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं कि ये कैसा वर्क करता है। और इसे चलाने के लिए हमने तीन लिथियम आयन बैटरियों को सीरीज में कनेक्ट कर लिया है, जिससे कि ये 12 वोल्ट पावर निकालेगी। अब हम इसे चला करके देखते हैं कि ये कैसा वर्क करता है। और गाइस आप देख ही सकते हो कि हमारा Water pump कितना अच्छा वर्क कर रहा है और आप इसका प्रेशर देख सकते हो कितना ज़्यादा हाई प्रेशर है, करीब 5 से 7 फीट दूर तक पानी को फेंक रहा है। और इसी से आपको अंदाजा लग गया होगा कि हमारा Water pump कितना ज़्यादा पावरफुल है। अगर आप इसे 5 वोल्ट से भी चलाओगे तब भी हमारा Water pump अच्छे से वर्क करेगा, लेकिन इतना ज़्यादा हाई प्रेशर नहीं रहेगा। और हमने अपने Water pump को एकदम वाटरप्रूफ बनाया है, इसके अंदर कहीं से भी पानी नहीं जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हो कि हमने इसे एकदम पानी के अंदर डुबो के रखा है। और ये Water pump हमें आगे बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, क्योंकि इससे हम आपको काफ़ी सारी चीज़ें बना करके दिखाने वाले हैं। तो गाइस आपको हमारा ये Water pump कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता देना, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर अपनी अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।